नमस्कार दोस्तों, मैं हूं यूपी Rajdhani News से केशव गौतम। आज मैं मौजूद हूं बाराबंकी जनपद के जिला मुख्यालय गन्ना दफ्तर में। यहां पर भारतीय किसान यूनियन लोकसंघ की टीम धरने पर बैठी हुई है। आइए हम यहां के जिलाध्यक्ष से मुलाकात करवाते हैं, पूछते हैं कि आखिर आप किन समस्याओं को लेकर के धरने पर बैठे हैं। भाई, सबसे पहले आप अपना परिचय दे दीजिए।
जी, मेरा नाम के के गुड्डू यादव, जिला अध्यक्ष भारतीय किसान यूनियन लोक शक्ति जनपद बाराबंकी।
अध्यक्ष जी, आप लोग कौन कौन सी मांग को लेकर यहाँ धरने पे बैठे हुए हैं?
देखिए, यहाँ पर जब ये धरना जो ये चल रहा है, इसमें सिर्फ एक ही सूत्री कार्यक्रम है, ए आर टी ओ प्रशासन बाराबंकी के खिलाफ। ये धरना 16 तारीख से जारी है और निरंतर आज भी चल रहा है।
कौन कौन सी मांगे हैं इसमें आपकी?
देखिए, इसमें मुख्य मुद्दे जो हैं सिर्फ आरटीओ ऑफिस के हैं, आठ मुद्दे हैं इसमें से।
तो उन आठों में से कुछ का आप विश्लेषण करिए जिससे लोग जन, जनता जाने कौन कौन सी कमियां हैं इस आरटीओ विभाग में।
आरटीओ विभाग में सारी कमियां हैं, कोई कमी ऐसी नहीं है जो उसमें व्याप्त ना हो। भ्रष्टाचार चरम सीमा पर, मतलब भ्रष्टाचार चरम सीमा पर, कोई सीमा उसकी रही नहीं गई है।
किस तरीके का भ्रष्टाचार होता है? भ्रष्टाचार
देखिए, व्यक्ति, किसान, गरीब, मजदूर लाइसेंस के लिए आवेदन करने वहाँ जाता है, ड्राइवरी के लाइसेंस आवेदन करता है, उसका शुल्क सरकारी जो निर्धारित है ऑनलाइन जमा हो जाता है।
ड्राइवरी के।
उसके बाद में लर्निंग जो होता है वो भी इसी प्रकार से जमा हो जाता है। वहाँ पर टेस्ट के नाम पर गाड़ी चलवाते हैं, गाड़ी गाड़ी चलवाने के टेस्ट के में पास करने के नाम पर पंद्रह सौ रुपये। अगर हमने पंद्रह सौ रुपये नहीं दिए तो मैं गाड़ी चला ले रहा हूँ, लेकिन मैं फेल हो गया हूँ। और समस्या यहाँ पर खड़ी हुई है कि जब किसान मजदूर कोई मोटरसाइकिल लेकर के बाराबंकी आता है या कहीं पर भी जाता है तो रास्ते में डीएल के लिए लोग रोक लेते हैं, चालान हो जाता है उनका। मजबूरी में वो लोग आरटीओ ऑफिस जाते हैं डीएल बनवाने के लिए। वहाँ पर कुछ किसान, गरीब, मजदूर बेचारे जिनके पास पैसा नहीं है लाइसेंस बनवाने के लिए, अपनी महिलाओं के जेवर तक गिरो रख करके भ्रष्टाचारियों को पैसे देने का काम किया जा रहा है यहाँ पर।
और कौन कौन सी अनियमितताएं बरती जा रही हैं आरटीओ की तरफ से?
देखिए, जहाँ पर टेस्ट होता है, टेस्ट के नाम पर जो टेस्ट लेता है, जैसे परीक्षा विद्यार्थी देता है, जो कॉपी चेकर होता है तो वो मास्टरमाइंड होना चाहिए। तो इसलिए जो वहाँ पर टेस्ट जिस प्रकार से लिया जाता है, जो टेस्ट ले रहा है, अगर वो उस टेस्ट में पास हो जाए तो मैं कोई आवाज़ नहीं उठाऊंगा। वो वहाँ पर आए, गाड़ी चला करके दिखाए जिस प्रकार से वहाँ पर गाड़ी चलवाई जाती है। कोई नियम कानून है ही नहीं गाड़ी चलवाने का। लोग गाड़ी लेकर के आते हैं शहर में, चलिए हमको, मैंने कहा कि मैडम को बिठा के जो ड्राइवर हैं लखनऊ जाएं, कानपुर जाएं और वहाँ पर टेस्ट जो कराते हैं तुरंत फेल। इसलिए टेस्ट जो ले रहा है वो पहले अपना टेस्ट दे। नंबर दो मुद्दा, स्पीड गवर्नर गाड़ी फिटनेस के लिए आती है, कोई गरीब किसान मजदूर डाला लिए है या डीसीएम किसी प्रकार से ले लिया है, फिटनेस के नाम पर आठ सौ रुपये, नौ सौ रुपये शुल्क है, उसकी सरकारी शुल्क है और समस्त प्रपत्र पूरे हैं। संबंधित काउंटर पर जाता है वो, प्रपत्र पूरे होने के बावजूद चवालीस रुपये घूस। कहे कि गाड़ी देखने की हाँ ये गाड़ी ठीक है, और गाड़ी देखता कौन है? कोई सरकारी कर्मचारी नहीं। फिटनेस बहुत बड़ा विषय है, फिटनेस के ऊपर गाड़ी रोड पे चलती है उसका फिटनेस नंबर एक होता है। ड्राइवर प्राइवेट व्यक्ति गाड़ी चेक करता है, निरीक्षण करता है, फोटो खींचने के नाम पर चार सौ रुपये लिया जाता है, चवालीस रुपये गाड़ी को पास करने के नाम, कुल टोटल अड़तालीस रुपये फिटनेस का हो गया। ट्रांसफ़र के नाम पर गाड़ी ट्रांसफ़र, सरकारी फीस जमा है, पूरे पत्र पूरे हैं। मोटरसाइकिल के ट्रांसफ़र करवाना अट्ठारह सौ रुपये रिश्वत दीजिए। चार पहिया अगर चार पहिया ट्रांसफ़र कराना है पैंतीस सौ रुपये दीजिए। और जो प्राविधिक निरीक्षक फिटनेस देखने का पावर आरआई का होता है या फिर सीधे एआरटीओ देखे ना। बाराबंकी में ऐसा नहीं है, बाराबंकी में प्राइवेट लड़का देख रहा है, एआरटीओ का ड्राइवर देख रहा है जिसको कुछ पता ही नहीं फिटनेस गाड़ी कैसे चेक की जाएगी। हजारों जानें रोज दुर्घटना में इसी वजह से जा रही हैं। एआरटीओ प्रशासन की जिम्मेदारी बनती है, लेकिन उन्होंने, हम लोगों ने कई बार, हम लग रहा छः महीने से लगातार ज्ञापन दे रहे हैं कि इसमें सुधार करिए, सुधार करिए, लेकिन आज तक सुधार ना करना अलग ही हो गया। हम लोग अगर जाएंगे तो बताएंगे कि सरकारी कार्य में बाधा डालने का मुकदमा लिखवा देंगे हमारे ऊपर। लेकिन आपके चैनल के माध्यम से मैं बताना चाहता हूं एआरटीओ प्रशासन अंकिता शुक्ला को कि ये बाराबंकी जनपद है, किसान आंदोलन की मुख्य रीढ़ जनपद बाराबंकी से चली है। अभी इनको बताएंगे कि किसान गरीब मजदूर क्या है और ये क्या है, इनकी औकात को हम याद दिला देंगे। और एक बाबू है जो कमर्शियल लाइसेंस देखता है, रोहित शुक्ला नाम उसका। अगर कोई संबंधित सीधे काउंटर पर गया कि सर जी मेरा ये कॉमर्स रिन्यूअल है या कुछ है मतलब, तो उसका मेडिकल बोलेंगे सीधे सरकारी अस्पताल का चाहिए हमें। और अगर हमने सुविधा शुल्क दे दी, उस मेडिकल के नाम पर भी अट्ठारह सौ रुपये लेता है रोहित शुक्ला। प्राइवेट डॉक्टर जो उसका सधा हुआ है उसका मेडिकल मान्य है। अगर हमने पैसा नहीं दिया तो सरकारी अस्पताल जाओ, वहाँ पर हफ्तों दौड़ोगे, मजबूरी में आकर के उनको देना ही पड़ेगा अट्ठारह सौ रुपये। ये काम करता है रोहित शुक्ला। और नियम भाई डॉक्टर डिग्री वाला है, कोई भी मेडिकल करे उसका मान्य होना चाहिए, होता है। इन फाइलों की भी जांच करवाएंगे हम कि कितने सरकारी मेडिकल हैं, कितने प्राइवेट मेडिकल हैं। नकली बीमा करवाते हैं लोग, नकली बीमा एक दिन का बीमा करवा के गाड़ी ट्रांसफ़र करवाते हैं, गाड़ी फिटनेस करवाते हैं। ये भी बड़ा विषय है।
और स्पीड गवर्नर स्पीड गवर्नर के नाम पर दो हज़ार रुपये लिए जाते हैं, जबकि सरकार का सख्त आदेश है, भारत सरकार का, कि बगैर स्पीड गवर्नर के गाड़ी रोड पर नहीं चलनी चाहिए। लेकिन ए आर टी ओ बाराबंकी में अट्ठारह सौ रुपये दीजिए, स्पीड गवर्नर नहीं लगाना है, लोगों को मौत के घाट उतारना है। ये काम कब से शुरू हुआ है? जब से मैडम हमारी आई अंकिता शुक्ला जी। इससे पहले भी जो अधिकारी रहे, पंकज साहब थे, प्रति गाड़ी में स्पीड गवर्नर पूरे जनपद के किसान गरीब मजदूरों को साथ लेकर के पूरे पाँच साल बिता कर गए हैं। लेकिन ये अभी तीन महीना नहीं हुआ है, किसान गरीब मजदूरों को ये फूटी आंखों देखना ही नहीं चाहती। क्यों? क्योंकि इनके रिश्वतखोरी चरम सीमा पर घुसी हुई है। इनको पैसा दिख रहा है, पैसा जाने इनको नहीं दिख रहे हैं कैसे जाएंगी, लोग मर रहे हैं, इनको पैसा दीजिए, किसी को भी मार दीजिएगा।
अच्छा, एक बात और पूछना चाहेंगे कि क्या किसानों की ट्रालियों के ऊपर भी इनकी तरफ कोई उत्पीड़न होता है?
ये तो समझ लीजिएगा कि कोई आदेश थोड़ा आया था, अभी लागू नहीं है, लेकिन इन्होंने लागू कर दिया है, इन्होंने लागू कर दिया है। लेकिन ये कानून हम लोग मानने वाले नहीं हैं। किसान कहीं पर भी जाएगा अपने ट्राली ट्रैक्टर से जाएगा, और धरना प्रदर्शन अगर होगा तो हमारा ट्राली ट्रैक्टर ही आएगा। हमारे पास नहीं इतना पैसा कि हम किराए की गाड़ियाँ ला करके यहाँ पर इकट्ठा होंगे, तो ये हम लोग मानने वाले नहीं हैं। इस पर भी हम आवाज़ उठा रहे हैं, बताएंगे इनको कि ट्रैक्टर ट्राली पर कोई प्रतिबंध नहीं लगेगा, नहीं लगेगा, नहीं लगेगा।
तो सुन लीजिए बुलडोजर बाबा, बाराबंकी में इतना भ्रष्टाचार व्याप्त है, पूरी मिशनरी पूरी तरीके से भ्रष्ट में लिप्त है और कोई सुनने वाला नहीं है। लेकिन बाराबंकी जनपद वो सरजमी है जहां से निकल कर के हर क्षेत्र में लोग पूरी दुनिया में अपना नाम रोशन किए हैं और क्रांति की ज्वाला हमेशा बाराबंकी से निकली है। तो अब अगर आरटीओ विभाग अपने तरीके से नहीं काम करता है, सरकारी तंत्र पे नहीं ध्यान दे रहा है, मनमानी तरीके से वो सरकार चलाना चाहते हैं, तो बाराबंकी जनपद का यूनियन अब पूरी तरीके से आंदोलन पे निकल चुका है। अगली इनकी रणनीति बड़ी हो सकती है, आंदोलन बड़ा हो सकता है, फिर जिम्मेदारी जिला प्रशासन और प्रदेश सरकार की होगी। इसलिए योगी महाराज कृपया ध्यान दीजिए और बाराबंकी जनपद में जो आरटीओ विभाग में बड़े बड़े भ्रष्टाचार हो रहे हैं, तत्काल प्रभाव से आप लगाम लगाइए, ताकि किसानों को, जो कि ये बाराबंकी जनपद साथ साथ पूरा जो हमारा हिंदुस्तान किसी प्रधान देश माना गया है, तो इन किसानों को छेड़ करके आप पूरे देश के अंदर क्रांति फैलाने की शुरुआत न करने दें। यही मैं भी चाहता हूं कि यहाँ के प्रशासन को आप देखिए, गंभीरता से लीजिए और किसानों के साथ में अन्याय मत करिए। वाहन के नाम पे इनका उत्पीड़न बंद करिए, ताकि ये लोग भी आपको अच्छा अन्न पैदा करके आपके पेट भरने का काम कर सकें। यूपी Rajdhani News से केशव गौतम, नमस्कार।